question देखेंगे 3 particles of mass M each are placed at the 3 corners of an equilateral triangle of side A तो एक equilateral triangle दिया हुआ है तो एक imagine करो equilateral triangle और यहां पर 3 particle रखा हुआ है M mass का M mass का और M mass का जो side है triangle का वो A है ठीक find the work done find the work which should be done on this system to increase these sides of the triangle to 2A अब अगर मैं इस triangle की size को बढ़ाना चाहता हो तो मैं को क्या करना पड़ेगा सोचो क्या करना पड़ेगा इस particle को थोड़ा सा यहां लाना पड़ेगा डिस्प्लेस करना पड़ेगा इस particle को ऐसे डिस्प्लेस करना पड़ेगा इस particle को ऐसे डिस्प्लेस करना पड़ेगा ताकि final इन लोग यहां पे यहां पे और यहां पे हो और यह वाला जो side है वो क्या बन जाए 2A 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 ठीक है और इस प्रोसेस में वर्क कितना करना पड़ेगा यह question है ठीक है तो यहां पर ध्यान से देखो यह configuration initial configuration है और यह वाला जो configuration है यह है final तो अब यहार work क्या होता है work done by work energy theorem याद करो बड़ा simple सा है work done by all the forces is equal to change in kinetic energy यही होता है अब यहां पर all में क्यों क्यों आएगा work done by external force कोई ना कोई external force होगा ना जो इन लोगों को दूर ले जा रहा होगा plus work done by क्यों gravitational force should be equal to delta k अब delta k क्या है zero है क्योंकि यहां पर कुछ mention नहीं किया हुआ है mention नहीं किया हुआ है लिखा हुआ है कि placed at the three corners यानि कि रखे हुए है और उसको अपने को finally to a distance पर ले जाना है इसका मतलब वो finally भी rest पर है तो मलब यह language से समझने वाली बात है common sense की बात है तो डिल्टा की की value zero आएगी तो work done by external force क्या आ रहा है minus of work done by gravitational force अब minus of work done by a conservative force what is minus of work done by conservative force change in potential energy simple ठीक अचा कुछ लोगों को यह सीधा भी लिख सकते मतलब जैसे थोड़ा सा अपन भी practice अच्छे होगी तो अपन सीधा बोल सकते हैं कि work done by external force is equal to change in mechanical energy अब यहाँ पर change in cardiac energy तो 0 है तो केवल change in potential energy आया तो whatever is the work done by external force that will be converted into change in potential energy तो question में यही तो पूछा है कि work done by external force क्या है ठीक है तो अपने को ले देके change in potential energy निकालना है और कुछ नहीं अब change in potential energy का मतलब क्या हुआ फाइनल माइनस इनिशल पाइनली किसी भी दो किसी भी एक पेर की बीच की distance क्या है टूए यह मास्ट यह मास्ट तो potential energy इस पेर की क्या हो जाएगी माइनस जी एम एम डिवाइद बाइड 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 टूए और ऐसे कितने पेर हैं तीन पेर हैं इंटू थ्री यह हो गए इनिशल यह होगी फाइनल पोटेंशल एडी माइनस इनिशल पोटेंशल एम एम बाइड अच्छा यहां पर एची जोर आएगा सॉरी इंटू थ्री यहां पर भी आए रहे हैं अब वैज क्योंकि ऐसे पिर हैं बस हो गया सॉल और क्या है यहां पर कॉमन आजाएगा थ्री जी एम एम और माइनस वन बाइड टू ए प्लस वन बाइड आ जाएगा है कि क्या हो गया थ्री जी एम हैं यह दिखर है ना पॉजितिव है वन बाइए माइनस वन बाइड तू ए-क्लस बाइट अ हम यह तो यहां क्या रहे हैं वर्क दंग एट्रनल सोर्स पॉजिटिव और आ रहा है आंसर तो आ गया वह बड़ी बात नहीं है अब इसका सिगिक पॉजिटिव वर्क हो रहा है तो पॉटेंचिल एनजी बढ़ेगी, मेकैनिकल एनजी बढ़ेगी, काइनजी में कोई चेंज आ नहीं रहे है, तो पॉटेंचिल एनजी बढ़ेगी और यहां पर एफा ही हो रहा है, जब भी किसी अट्रैक्शन वाले सिस्टम को मैं दूरी ब वसका दम